Hello everyone, welcome back to my channel. क्या Unmarried फीमेल हॉस्पिटल में जाके डीएनसी या फिर मेडिकल अबॉर्शन करा सकती है क्या? देखिए, कई ज़्यादा सवाल होते हैं Unmarried फीमेल के अंदर कि हम अगर जा रहे हैं तो हॉस्पिटल में डॉक्टर हमसे एक्स्ट्रा सवाल तो नहीं करेंगे, परिवार वालों को तो नहीं बुलाएंगे या फिर कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो जाएगी। तो इस तरह के काफ़ी ज़्यादा डर और मन में सवाल होते हैं। तो आप लोगों के भी काफ़ी ज़्यादा कमेंट आते हैं इस तरह के। तो आज हम यही डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो काफ़ी हेल्पफुल वीडियो आपके लिए हो सकती है, तो लास्ट तक जरूर जुड़े रहें इस वीडियो में। देखिए, हालांकि पहले जो था कि ये कानून नहीं बना था कि जो Unmarried फीमेल है वो हॉस्पिटल में जाके एबॉर्शन करा सकती है, लेकिन अब कानून बदल गया है। अब जो फीमेल है वो Unmarried है और अठारह साल से ऊपर है तो वो हॉस्पिटल में जाके खुद अकेले जाके भी अबॉर्शन करा सकती है। जी हाँ, अपने कंसल्टेशन पे भी वो जो है वहाँ पे अबॉर्शन करा सकती है और सरकारी में भी करा सकती है, चाहे वो प्राइवेट में भी करा सकती है। सरकारी अस्पताल में होता है कि फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, वहाँ पे कोई फीस नहीं ली जाती है मेडिकल अबॉर्शन या फिर सर्जिकल अबॉर्शन के लिए। दूसरा, आप अगर प्राइवेट में जा रहे हैं तो डॉक्टर अपने अपने अकॉर्डिंग चार्जेस लेते हैं जो कि आपको देने पड़ेंगे। तो आप जा सकती हैं अपने कंसल्टेशन पे, आप अबॉर्शन करा सकती हैं। जी हाँ, डॉक्टर वहाँ पे कोई भी आपसे एक्स्ट्रा सवाल नहीं करेंगे, आपके फैमिली वालों को नहीं बुलाएंगे। हाँ, एक कंडीशन में आपके फैमिली को वालों को बुला सकते हैं, आपके पेरेंट्स को बुला सकते हैं। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम चल रही है, हार्ट रिलेटेड कोई भी डिजीज़ है आपको, है ना, या फिर आपके शरीर में खून की कमी है, आप एनीमिक हैं, है ना, इस कंडीशन में आपके पेरेंट्स को बुलाया जा सकता है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं है या फिर मेडिसिन से कोई एलर्जी नहीं है, इस तरह की कोई हिस्ट्री नहीं है, तो यहाँ पे डॉक्टर आपके कंसल्टेशन पे भी आपको मेडिसिन दे सकते हैं या फिर डीएनसी करा सकते हैं, यानी कि सर्जिकल अबॉर्शन भी करा सकते हैं। तो आपको जो कंसल्ट होता है उस पर आपको साइन करने रहते हैं कि मैं अपने जिम्मेदारी पे ये चीज़ कर रही हूँ, है ना, तो ये चीज़ पे आपको साइन करना होता है। बाकी इसके अलावा कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। आप हॉस्पिटल में जाके आराम से डीएनसी या फिर एबॉर्शन करा सकते हैं। देखिए, जो फीमेल होती हैं डर से वो घर में ही कहीं से भी मेडिकल से या फिर कहीं से भी टैबलेट ले लेती हैं और गलत मेथड से उस टैबलेट को ले लेती हैं, जिस तरीके से लेना नहीं होता है उस तरीके से ले लेती हैं, फिर उनका एबॉर्शन इनकम्प्लीट रह जाता है, फिर वो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत में फंस जाती हैं, फिजिकली और मेंटली काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में फंस जाती हैं वो, और फिर उनको हॉस्पिटल भागना पड़ता है, है ना, तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना उनको करना पड़ता है। तो इसलिए डॉक्टर के सुपरविजन पे ही ये चीज़ करिए। डॉक्टर कोई भी आपको प्रॉब्लम होगी तो वो डॉक्टर बता देंगे, सही चीज़ें सजेस्ट करेंगे, सही मेथड आपको बताएंगे जिससे कि आपका जो एबॉर्शन है वो कंप्लीट हो जाए। क्योंकि अगर आप एक बार सही मेथड से नहीं कर रहे हैं, कुछ पार्ट अंदर रह गया है, तो फिर आपको हॉस्पिटल भागना पड़ता है, अल्ट्रासाउंड करवाना होता है, फिर वहाँ पे डीएनसी यानी कि सर्जिकल अबॉर्शन का सहारा लेना पड़ता है, है ना। तो काफ़ी ज़्यादा आप परेशान हो जाते हैं आपके, और दूसरा आपका समय भी वेस्ट हो जाता है और काफ़ी फिजिकली और मेंटली आप परेशान हो जाते हैं। तो इसलिए पहले ही सही डिसीजन लेना चाहिए, डॉक्टर से ही आपको एबॉर्शन टैबलेट लेनी चाहिए और उसी मेथड से आपका एबॉर्शन भी कंप्लीट होगा, ताकि आप बाद में परेशान ना हो सके। क्योंकि अगर आपको ये प्रॉब्लम हो गई, आपके बच्चेदानी में इन्फेक्शन हो गया, कोई मटेरियल अंदर रहने के वजह से, एबॉर्शन इनकम्प्लीट होने की वजह से, तो आगे चल के भी ये चीज़ें दिक्कत दे सकता है। पेट में आपके बच्चेदानी में इन्फेक्शन होना, अगर इन्फेक्शन हो गया तो फिर आगे चल के माँ बनने में भी आपको दिक्कत आएगी। तो ये चीज़ें दिक्कत दे सकती हैं, तो इसलिए ज़रूर डॉक्टर की राय लीजिए, बिना हिचके आप डॉक्टर के पास जा सकती हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको इस वीडियो से हेल्प मिली होगी। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाएं जिससे कि वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thank you, thanks for watching.